आज मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही बड़ी समश्या को लेकर के उसके विशह पर बात करने के लिए यहां आई हूँ मैं बात कर रही हूँ आज बढ़ते हुए पनाव और डिप्रेशन की पहली बात मैं शुरुवात करूँगी भगवत गीता से मुझे लगता है कि शायद भगवान ने पहले ही आज के इस रोग को सोच करके उसका निदान इसमें लिख दिया है भगवान कृष्ण ने दो बाते कहीं द्यायतो विश्यान पुनसह संगस्ते सूपजायते संगा संजायते कामह कामात क्रोधो भिजायते एक व्यक्ती जो इस रोग का शिकार है शायद उसे भी नहीं पता कि कारण क्या है वो क्यू परेशान है वो क्यू इतना अकेला महसूस करता है इसकी शुरवात होती है क्रोध से क्रोध व्यक्ती के जीवन में आरम होता है उसे लगता है रहे बड़ा नॉर्मल है कोई बात मुझे अच्छी नहीं लगी मैंने डाट दिया लेकिन हुआ क्या एक बार गुस्सा किया गुस्सा करके आप शान्त होगे दूसरी बार आपने क्रोध किया फिर आप शान्त होगे धीरे धीरे आप जाएंगे क्रोध करेंगे गुस्सा करेंगे फिर वापस आजाएंगे अपनी नॉर्मल जिंदिगी लेकिन एक समय आएगा जब आप क्रोध तो करेंगे आप वहां पहुँच तो जाएंगे लेकिन आप वहां से वापस नहीं आ पाएंगे और तब कोई डॉक्टर कोई वैध्य आपको बताएगा कि भीया आप डेप्रेशन के सिकार इस रोग का एक बहुत बड़ा हिस्सा है महत्वकांग्षन यानि आपकी इच्छाएं जो कभी शांत नहीं होती बहुत सारी काम नायाती है और जब वह पूरी नहीं होती तो क्रोध गुसा उत्पन होता है और धीरे धीरे गुसा मानसिक तनाव मांसिक तनाव से आप धीरे धीरे अपनी जो मेंटल स्थिती है उसे गिरते चले जाते हैं अपनी इच्छाएं, अपनी महत्व कांशाएं को जिस दिन हमने अपने कंट्रोल में रखना सीख लिया उस दिन आपके मन से मांसिक तनाव अपने आप दूर हो जाएगा जब आपको लगा कि कोई व्यक्ती इस बिमारी की ओर बढ़ रहा है पर आपको उसके लक्षन दिखाई दे रहे हैं तो आप एक काम करिए, उसकी मदद करिए, जाकर के उसको एक अच्छे माहौल में, अच्छे वातावरन में लेके जाएए उसको प्रकृती से जोड़िए, यह देखो इस संसार में कितनी हर्याली है, कितनी सुन्दरता है, एक बार घर से निकल और चल मेरे साथ, देख इस दुनिया को, कितनी सुन्दर दुनिया है, उसको खुश रखने का प्रयास करिए, ताकि वो इस बीमारी से निजात पा सके यह स्वभाव नहीं है, प्रोधाना, यह हैबिट नहीं है, यह रोग है, जो धीरे धीरे आपको बहुत दूर ले जाएगा, जहां से आप वापस नहीं आता है, पहली बार ही, जब आपको किसी को डाटने का मन करें, तो अपनी लास्ट स्थिती को याद कर लीजेगा, कि इ अंतिम परिनाम आपके जीवन में क्या हो सकता है, शायद आप अंतिम परिनाम को देखके डर जाएं, और इसका शुरुवात ही करने से आप वही से रोग हैं, इसी निवेधन के साथ आप सभी को राधे राधे